तो यहाँ पे आज हम साढ़े आठ हज़ार के बजट में एक ऐसा पीसी बिल्ड करने वाले हैं जिस पे आप गेमिंग कर सकते हैं, वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं या फिर किसी भी प्रकार के ऑफिस या होमवर्क को आप बहुत ही आसानी के साथ इस पीसी को बिल्ड करने के बाद इस पे यूज कर सकते हैं। तो बहुत ही शानदार वीडियो ये होने वाले क्योंकि साढ़े आठ हज़ार के बजट में मैं आई फाइव थर्ड जनरेशन का प्रोसेसर, एस सिक्सटी वन का मदरबोर्ड, आठ G B D D R three RAM, दो सौ छप्पन जी बी की S S D, cabinet with power supply के साथ यहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिलने वाली हैं, जिसको आप असेंबल करने के बाद बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगी। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में, स्टेप बाय स्टेप आपको डिटेल में जानकारी मिलने वाली है कि ये सारे पार्ट आपको कहाँ से मिलने वाले हैं, किस रेट पे मिलने वाले हैं और फिर कैसे इनको असेंबल करके हमें रेडी करना है। और इसके साथ इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक सरप्राइज देने वाला हूँ जिससे आप इन सारे पार्ट को फ्री में जीत सकते हैं। तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली, तो प्लीज़ इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक बार पूरा कॉन्फ़िगरेशन आपको बता देता हूँ। यहाँ पे इंटेल का आई फाइव थर्ड जनरेशन मैंने प्रोसेसर लिया हुआ है और जेब्रॉनिक का एस सिक्सटी वन मदरबोर्ड यहाँ पे लिया हुआ है हमने, और इसके साथ यहाँ पे एक सी पी यू फैन है और आठ जी बी की D D R three RAM ली हुई है। इसमें मैक्सिमम आप सोलह जी बी तक का रैम लगा सकते हैं, तो इसीलिए मैंने आठ जी बी की सिंगल रैम ली हुई है, जिससे इसमें मदरबोर्ड में दो स्लॉट हैं तो एक स्लॉट खाली रहेगा मेरा। इन फ्यूचर अगर मुझे रैम की और रिक्वायरमेंट होगी तो आठ जी बी की रैम मैं और ऐड कर दूंगा बाद में। और स्टोरेज के लिए हमने यहाँ पे यूज किया दो सौ छप्पन जी बी की एस एस डी। जैसा कि आपको पता ही होगा कि एस एस डी हमारी बूटिंग स्पीड काफ़ी फास्ट रहती है और रैम भी मैंने यहाँ पे आठ जी बी ली है, तो परफॉर्मेंस काफ़ी बेटर होने वाली है। और प्रोसेसर तो मैंने बता ही दिया कि आई फाइव का थर्ड जनरेशन है। तो ओवरऑल यहाँ पे साढ़े आठ हज़ार के बजट में काफ़ी अच्छा कन्फिगरेशन यहाँ पे हमारा रेडी हो रहा है। और कैबिनेट हमने यहाँ पे नॉर्मल यूज की है और ये हमारी Power Supply है। यहाँ पे आप अपने हिसाब से कैबिनेट जो है हाई क्वालिटी का ले सकते हैं या गेमिंग कैबिनेट जो आती है जिसमें लाइटिंग वगैरह लगी होती, फ़ैन लगे होते हैं एक्स्ट्रा, उसको आप ले सकते हैं। मुझे कम से कम बजट में पीसी बिल्ड करना था, इसीलिए मैंने कैबिनेट यहाँ पे नॉर्मल ली हुई है। तो अब इन सारे आइटम को आपको बाई कैसे करना है, अगर ऑनलाइन आप बाई करना चाहें तो वहाँ पे आपको इन सब का जो है टोटल मैं बताऊँ अप्रॉक्स प्राइस तो करीबन दस हज़ार के आसपास जाएगा। लेकिन हाँ, अगर आप मेरे से बाई करते हैं ऑफलाइन मार्केट में किसी और शॉप पे जाते हैं आप, तो वहाँ पे आपको करीबन साढ़े आठ हज़ार के आसपास का रेट मिल जाएगा। जैसे मेरे पास इस सेम कॉन्फ़िगरेशन का यहाँ पे साढ़े आठ हज़ार रुपये में प्राइस है। हाँ, यहाँ पे पार्ट थोड़ा सा कंपनी अलग डिफरेंट हो सकती है, जैसे एस एस डी हो सकता है मेरे पास अलग कंपनी की उस समय अवेलेबल हो या रैम किसी और कंपनी की, लेकिन कॉन्फ़िगरेशन यही रहेगा। दो सौ छप्पन जी बी की एस एस डी रहेगी, एस एस टी वन का मदरबोर्ड रहेगा, आई फाइव का थर्ड जनरेशन प्रोसेसर रहेगा, आठ जी बी की D D R three RAM रहेगी, सिंगल Power Supply रहेगी, नॉर्मल हमारी कैबिनेट रहेगी। तो यहाँ पे मैंने सबका कॉन्फ़िगरेशन आपको बता दिया है और टोटल मैंने ऑनलाइन प्राइस आपको बता दिया कि ऑनलाइन बाई करते हैं तो किस रेट में आपको मिलेगा। सबका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, जाकर चेकआउट कर लीजिएगा। तो फटाफट इस पीसी को हम बिल्ड करते हैं। तो सबसे पहले मदरबोर्ड के बॉक्स को ओपन करते हैं, इसमें प्रोसेसर लगाते हैं, सीपीयू फैन लगाते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे आई फाइव का थर्ड जनरेशन का हमारा प्रोसेसर है ये। तो इस प्रोसेसर को हमें यहाँ पे लगाना है मदरबोर्ड में, लेकिन उससे पहले इस कैप को हमें बहुत ही आराम से निकाल लेना है। तो इस तरह से इसका लॉक खोलिएगा, फिर आपको देख लेना ये कट पॉइंट बना हुआ है दोनों साइड, लेफ्ट एंड राइट, और मदरबोर्ड में इस तरह का बना हुआ है। अब यहाँ पे ये प्रोसेसर हमारे मदरबोर्ड के खांचे में अच्छी तरीके से बैठ चुका है बराबर से।
तो इस कैप को बंद करेंगे। इसके बाद हम अपने सीपीयू फ़ैन को बैठाएंगे। सीपीयू फ़ैन में देख लीजिएगा यहाँ पे कूलिंग पेस्ट लगा होगा, तो कूलिंग पेस्ट हमारा पहले से लगा हुआ है। ये खांचे आप देख लीजिएगा, अच्छी तरीके से बैठाने के बाद इसको पुश कर दीजिएगा, लॉक हो जाएगा। अब यहाँ पे सीपीयू फ़ैन को बैठाने के बाद इसका कनेक्शन कर लेंगे। कनेक्शन हमारा ये है, ये हमारा सीपीयू फ़ैन है और ये हमारा सिस्टम फ़ैन है। अगर सिस्टम में एक्स्ट्रा फ़ैन लगाते हैं तो उसका कनेक्शन यहाँ पे कर सकते हैं। तो दोनों का कनेक्शन अलग है, ये ध्यान रखिएगा। अब इस मदरबोर्ड में हमारा प्रोसेसर और कूलिंग फ़ैन हमारा जो है सीपीयू का लग चुका है। इसके बाद हम रैम को लगाएंगे। रैम को लगाने के लिए इन दोनों खांचों को हमें बाहर की तरफ करना है। यहाँ पे दो स्लॉट देख सकते हैं आप, यहाँ पे मैंने बताया दो स्लॉट है। तो आठ जी बी की मैंने एक सिंगल रैम ली हुई है। जैसे मुझे बाद में रैम बढ़ानी होगी तो एक स्लॉट मेरा खाली है। आठ जी बी की मैं रैम और ऐड कर दूंगा। टोटल सोलह जी बी की रैम इसमें सपोर्टेड है। तो ये बोर्ड हमारा रेडी हो चुका है। अब इसको फिट करते हैं अपनी कैबिनेट में। तो इस कैबिनेट में मदरबोर्ड को फिट करने से पहले इसकी शकल सूरत को हम आपको दिखा देते हैं। कुछ इस तरीके से आगे से ये कैबिनेट हमारी दिखती है और साइड से कुछ इस तरीके से है। और बैक साइड से हमारे यहाँ पे SMPS लग जाएगा बैक साइड। यहाँ मदरबोर्ड के सारे पोर्ट रहेंगे और यहाँ आप ग्राफिक कार्ड वगैरह अगर लगाते हैं तो उसका यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है। इस तरीके से हमारा यहाँ पे ये कैबिनेट, ये नॉर्मल कैबिनेट है। और ऊपर के साइड यहाँ पे पावर और स्टार्ट और यूएसबी और ऑडियो का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। कुछ लाइटिंग का यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है। तो इस तरीके से ये हमारी कैबिनेट है। कैबिनेट आप अपने हिसाब से, अपने बजट के हिसाब से उसको इंक्रीज कर सकते हैं। गेमिंग कैबिनेट ले सकते हैं या लाइटिंग वाली कैबिनेट आती है, हैवी कैबिनेट, वो आप ले सकते हैं। तो फटाफट इस कैबिनेट को ओपन करने के बाद जहाँ Power Supply, Motherboard, SSD को हम फिट करते हैं।
अब यहाँ पे हमारे इस कैबिनेट Power Supply हमने लगा दिया है, एसएसडी को फिट कर दिया है। अब मदरबोर्ड को फिट करने से पहले यहाँ पे आपको कनेक्शन कर लेना है। कनेक्शन मैं पहले इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मदरबोर्ड लगने के बाद कनेक्शन बताना पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि वहाँ उतनी अच्छी तरीके से नहीं समझा पाऊँगा मैं, इसलिए मैं कनेक्शन पहले आपको बता दे रहा हूँ कैसे कैसे क्या करना है। जैसे आपको कुछ इस तरह की केबल मिल जाएगी, यहाँ पे एक यूएसबी केबल और ऑडियो पैनल की केबल होगी और एक यहाँ पे आपको कुछ इस तरह केबल मिल जाएगी। यहाँ पे कई सारी इसमें cable power, restart, hard disk LED, power LED कुछ इस तरह से मिल जाएगी। इन सब का कनेक्शन कैसे करना है और इन सब का कनेक्शन कैसे कनेक्ट करना है, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको एसएसडी में जो है एसएसडी या हार्ड डिस्क जो भी आप लगा रहे हो उसमें कनेक्शन कर लेना है। जैसे इस तरह का जो है आपका प्लग रहेगा पावर का, हार्ड डिस्क या एसएसडी जो भी रहेगी, और एक जो है डेटा केबल रहेगी। पहले हम इसमें कनेक्शन कर लेते हैं। तो कट पॉइंट देख लीजिएगा एसएसडी में और केबल में, तो उसी तरह से आप लगा दीजिएगा। फिर इसके बाद साटा केबल को लगानी है। अब इसके बाद मदरबोर्ड में कैसे कैसे कनेक्शन आपको करना है, तो सबसे पहले आपको करना है कनेक्शन कुछ इस तरीके से। यहाँ पे देखिए पैनल का ऑप्शन मिल जाएगा, power, restart, hard disk LED, power LED, इन सबको यहाँ पे लगाना है। तो सबसे ऊपर यहाँ पे हमें लगाना है जो पावर को, पावर के जस्ट पीछे हमारा लगेगा रिस्टार्ट, तो रिस्टार्ट वाला हमारा ये है। सारे मदरबोर्ड में अलग-अलग तरीके से कनेक्शन होता है, तो उसका आप मेनू पढ़ लीजिएगा, मेनू देख लीजिएगा, उसका पैनल कहाँ पे है और किस तरीके से कनेक्शन है, जैसे लिखा होगा उसी तरह से कर लीजिएगा। और फिर यहाँ पे इसके बाद पावर एलईडी को कुछ इस तरीके से लगाना, प्लस और माइनस इस तरीके से आपको रखना है। ये दोनों केबल अलग-अलग रहेगी, तो इस तरीके से आपको रखना है। फिर इसके पीछे आपको लगा देना हार्ड डिस्क एलईडी को। अब यहाँ पे ये फ्रंट पैनल का कनेक्शन हमारा हो चुका है, जिसमें हमारा power, restart, hard disk LED, power LED, ये सारी चीज़ें थी। अब यहाँ पे यूएसबी जो आगे का हमारा पैनल है ऑडियो का, इस सब का कनेक्शन भी कर लेते हैं। तो ये हमारा यूएसबी है, यूएसबी का ऑप्शन यहाँ पे हमारा है। यहाँ पे कट पॉइंट देख लीजिएगा, इसी तरह से लगाइएगा आप। और ऑडियो का यहाँ पे हमारा, तो यहाँ पे इन सारी केबल का कनेक्शन हो चुका। अब बचा हमारा Power Supply का कनेक्शन, तो इसका कनेक्शन कुछ इस प्रकार से करना है। ये जो आपको बड़ा वाला पावर मिलेगा तो इसको देख लीजिएगा, ये जो लॉक है आपका मदरबोर्ड में लॉक किस तरफ, इस तरफ है कि इस तरफ, जिस तरफ होगा उसी तरफ आप इसको लगा दीजिएगा। ये मैं बाहर इसलिए बता रहा हूँ जिससे आपको कनेक्शन समझने में प्रॉब्लम ना हो। और इसके बाद यहाँ पे आपको चार पिन वाला कुछ इस तरीके से मिल जाएगा। अगर आप हैवी SMPS, बड़ा SMPS लेते हैं तो हो सकता है वहाँ पे आपको आठ पिन मिले, तो चार पिन निकाल दीजिएगा, चार पिन ही लगाइएगा। तो इसका भी लॉक देख लीजिएगा। तो ये सप्लाई वाला कनेक्शन और पैनल वाला कनेक्शन होने के बाद आपको एसएसडी का कनेक्शन इसमें लगा लेना है। एसएसडी का कनेक्शन जो है ये डाटा केबल है आपकी, साटा डाटा केबल, इसको इसमें साटा पोर्ट में लगाना है। कट पॉइंट इसमें भी देख लीजिएगा। तो सारा कनेक्शन हमारा हो चुका है, सप्लाई का कनेक्शन, एसएसडी का कनेक्शन, पैनल का कनेक्शन, सब कुछ हो चुका है। तो मदरबोर्ड को फटाफट हम फिट करते हैं।
तो यहाँ पे हमारा पीसी बिल्ड हो चुका है, सारी चीज़ें असेंबल हो चुकी हैं। तो फटाफट इसको डिस्प्ले लगाते हैं और कीबोर्ड माउस लगाते हैं, ऑन करके देखते हैं और इसका कॉन्फ़िगरेशन चेक कराते हैं हम। तो यहाँ पे हमारा पीसी ऑन हो चुका है। तो यहाँ बायोस ओपन हो चुका है। बायोस में एडवांस में जाके सीपीयू कॉन्फ़िगरेशन में जाके अगर चेक करते हैं तो Intel core T M I five three four seven zero C P U three point two zero gigahertz का प्रोसेसर हमारा लगा हुआ है। आई फाइव का third generation three point two zero gigahertz का प्रोसेसर है हमारा। और यहाँ पे प्रोसेसर कोर की बात करें तो प्रोसेसर कोर में हमें चार कोर यहाँ पे मिलते हैं। और स्टोरेज की बात करें तो स्टोरेज में हम यहाँ पे आके देखते हैं साटा कॉन्फ़िगरेशन में, तो यहाँ पे हमें दिखाता है एस एस डी, जो कि दो सौ छप्पन जी बी की एस एस डी यहाँ पे लगी हुई है। और अब हम इसमें विंडो टेन ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करेंगे, फिर उसके बाद इसको चेक करेंगे। यहाँ पे हमारा पार्टीशन का ऑप्शन आ चुका है। पार्टीशन में देख सकते हैं अनलोकेटेड है, अभी यहाँ पे इसका कोई पार्टीशन क्रिएट नहीं है। तो दो सौ छप्पन जीबी के एसएसडी में मुझे टोटल स्पेस दो सौ अड़तीस जीबी दिया गया है। तो यहाँ पे न्यू पे क्लिक करके अगर दो भाग में इसको डिवाइड करना चाहते हैं, जैसे दो भाग में पार्टीशन में इसको बना लेता हूँ, यहाँ पे एक जो है बना लेता हूँ एक सौ तीस जीबी का, जिसमें मेरी विंडोज विंडोज की सारी फाइलें वगैरह रहेगी। तो एक सौ तीस लिखने के बाद तीन जीरो एक्स्ट्रा, एक दो तीन, उसके बाद सिंपल अप्लाई कर देना, ओके कर देना है। और दूसरा पार्टीशन जो हमारा एक सौ ग्यारह जीबी बचा है, इसको हम पूरा ऐसे बना देते हैं, न्यू पे क्लिक करके डायरेक्टली अप्लाई कर देते हैं। तो दो पार्टीशन हमने यहाँ पे क्रिएट कर ली। आप चाहें तो सिंगल पार्टीशन भी रख सकते हैं या और डिवाइड करना चाहें तो और डिवाइड कर सकते हैं। फिर उसके बाद फर्स्ट वाले पार्टीशन को सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट कर देंगे। इसमें हमारी सारी विंडोज की फाइलें इंस्टॉल होंगी। बस इसके बाद जैसे जैसे जो जो स्टेप आपसे मांगता रहेगा उसी हिसाब से वो सारी चीजें फिल कर दीजिएगा। पीसी यहाँ पे आपका रेडी हो जाएगा। विंडो इंस्टॉलेशन का प्रोसेस भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद इंटरनेट कनेक्शन कनेक्ट करने के बाद इसमें सारे ड्राइवर ऑटोमेटिक आपके डाउनलोड कर लेगा, जो भी इसको रिक्वायरमेंट होगी। जैसे डिस्प्ले ड्राइवर की रिक्वायरमेंट तो रहती रहती है, उसके साथ और भी कोई ड्राइवर होगा तो वो भी ऑटोमेटिक डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेगा। तो यहाँ पे आप परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं कितनी फास्ट तरीके से हमारा यहाँ पे विंडोज का इंस्टॉलेशन का प्रोसेस यहाँ पे बढ़ रहा है। बाकी पीसी जब रेडी हो जाए तो उसके बाद मैं एक बार आपको चेक कराता हूँ इसका कॉन्फ़िगरेशन, इसकी परफॉर्मेंस। तो यहाँ पे हमारा पीसी पूरी तरीके से रेडी हो चुका है, सारे सॉफ्टवेयर कंप्लीट हो चुके हैं। तो दिस पीसी पे राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जाके एक बार कॉन्फ़िगरेशन आपको चेक करा देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं i5 का थर्ड जनरेशन 3.20 गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर है हमारा, आठ जीबी की रैम लगी हुई है और एसएसडी मैंने दो सौ छप्पन जीबी की एसएसडी लगाई थी। विंडो टेन यहाँ पे लेटेस्ट वर्जन हमारा होम इंस्टॉल है अभी। तो यहाँ पे बात अब ये आई कि यहाँ पे जैसे इस कॉन्फ़िगरेशन में ये तो आपको कंफर्म हो गया होगा कि नॉर्मल, बेसिक, होम या ऑफिस, इन सब के लिए तो परफेक्ट है हमारा पीसी, क्योंकि i5 है थर्ड जनरेशन, जाहिर सी बात है आठ जी बी रैम लगी, दो सौ छप्पन G B S S D, S S D आपकी बूटिंग फास्ट कर देगा, कोई भी एप्लीकेशन वगैरह खोलेंगे तो आठ जी बी रैम सफिशेंट है।
आराम से वो वर्क करेगा, कोई भी फाइल ओपन करने में, बंद करने में कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। अब रही बात यहाँ पे गेमिंग के लिए, तो गेमिंग के लिए मैं आपको चेक करा देता हूँ। तो जैसे यहाँ पे G T A five game की बात करें तो यहाँ पे G T A five game जो आपका सपोर्ट करता है Intel core i five third generation processor पे, जो कि मेरे सी पी यू में अभी ये प्रोसेसर लगा हुआ है, जैसा कि मैंने आपको चेक कराया। और आठ जी बी की रैम होनी चाहिए, आठ जी बी रैम मैंने लगा रखी है। इसके साथ यहाँ पे ग्राफिक कार्ड आप ऐड करना चाहते हैं तो ग्राफिक कार्ड अलग से ऐड कर सकते हैं, तो परफॉर्मेंस आपकी और बेटर आ जाएगी। और हार्ड डिस्क की जगह मैंने यहाँ पे एस एस डी लगाई हुई, तो स्पीड में आपको कोई दिक्कत नहीं देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे अगर वीडियो एडिटिंग के लिए इस सी पी यू का यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पे वीडियो एडिटिंग में फिल्मोरा की अगर बात करें, मैं फिल्मोरा टेन जो है यूज कर रहा हूँ अपने I three C P U पे, तो यहाँ पे ये तो आई फाइव है, तो जाहिर सी बात है इस पर भी आराम से आपका चल जाएगा वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर भी। रैम जैसे यहाँ पे बताया गया आठ जी बी मिनिमम, आप सोलह जी बी भी लगा सकते हैं और ग्राफिक कार्ड भी लगाएंगे तो और अच्छी परफॉर्मेंस देगा। मेरी जितनी भी यूट्यूब पे आप वीडियो अभी तक के देखते हैं, I three processor third generation का मैं यूज कर रहा हूँ आठ जी बी रैम पे, उस पर मेरा फिल्मोरा चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रही। ग्राफिक कार्ड उस पर नहीं लगा हुआ, तब तो ये आई फाइव सी पी यू है आपका और एस एस डी के साथ है, तो जाहिर सी बात है कि आपका एडिटिंग का भी सॉफ्टवेयर आपका चल जाएगा। और यहाँ पे विंडो टेन मेरा इस पे लोड है। बेसिक वर्क के लिए तो आप परफॉर्मेंस यहाँ पे देख सकते होंगे किस तरह से ब्राउजिंग वगैरह कितनी अच्छी स्पीड यहाँ पे हमारी दे रहा है। बाकी अगर यहाँ तक आप आ ही गए हैं तो आपको एक मैं सरप्राइज आपको दे देता हूँ कि अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे ऑल क्लिक करते हैं तो हमारे इसी चैनल पे कुछ दिन में एक वीडियो आने वाली जिसमें मैं इन सारे पार्ट का गिव अवे करने वाला हूं। तो इसीलिए चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे ऑल क्लिक कर दीजिए, वीडियो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, जिससे आने वाली वीडियो आप मिस ना कर पाएँ और गिव अवे में पार्टिसिपेट होने के बाद इन सारे पार्ट को आपको फ्री में जीतने का मौका मिल जाए। और जैसा कि मैंने शुरू में आपको बता दिया था कि साढ़े आठ हज़ार रुपये में ऑफलाइन मेरे शॉप पे इसका करंट का प्राइस है, इस कॉन्फ़िगरेशन का जो जो पार्ट मैंने इसमें यूज किया है। बाकी अगर आप ऑनलाइन बाई करते हैं तो उसमें आपका अप्रॉक्स दस हज़ार के आसपास, दस हज़ार के अंदर ये सीपीयू आपका बिल्ड हो जाएगा। या आप अपने नियर बाई किसी शॉप पे जाके वहाँ पे ये कॉन्फ़िगरेशन जो है आप देख के वहाँ से सीपीयू बिल्ड करा सकते हैं। प्राइस हो सकता है थोड़ा सा ऊपर नीचे हो। अब मैंने जो आपको प्राइस बताया है इस प्राइस में ये ये सामान रहेगा, बस कंपनी हो सकता है चेंज हो, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि हर समय पर वो कंपनी वो पार्ट अवेलेबल हो, बस कॉन्फ़िगरेशन सेम रहेगा। आई फाइव का थर्ड जनरेशन, आठ G B D D R three RAM, दो सौ छप्पन जी बी का S S D, normal cabinet, normal SMPS. तो I hope आपको इस वीडियो में साढ़े आठ हज़ार के बजट में एक बहुत ही अच्छा सीपीयू जो मैंने आपको बताया है वो पसंद आया होगा। और इस वीडियो को देख के आपको एक आइडिया लग गया होगा कि हमारा सीपीयू कितने तक का बिल्ड हो सकता है, इसमें क्या-क्या कॉन्फ़िगरेशन हो सकता है, इसमें अपग्रेड कराना चाहें तो कितना पैसा लगेगा, क्या-क्या चीज़ें इस कॉन्फ़िगरेशन में अगर हम बिल्ड कराते हैं तो क्या-क्या चीज़ें हमारी वर्क करेंगी। सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल गई होगी अगर आपने इस वीडियो को कहीं स्किप करके नहीं देखा होगा। और इसके साथ आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ऑल क्लिक कर दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो मिस ना कर पाएँ। आप गिव में पार्टिसिपेट होने के बाद हो सकता है ये सारी चीज़ें आप फ्री में जीत पाएँ।
और इसके साथ इस वीडियो से आपको थोड़ा सा भी सपोर्ट मिला होगा तो हमारी वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। और इसके साथ मैंने इस पीसी को बिल्ड करने के लिए जो जो सामान का यूज किया उन सबका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।